एक और मैं देख रहा था प्रधानमंत्री मोदी जी बच्चों को एड्रेस कर रहे हैं और मैं देख रहा था उसमें जो बच्चे सुन रहे थे वो दभी जबान में हस रहे थे पृस्टे में ये संदे होता है और ये प्रश्ण उठता है कि क्या हमारे देश के पृधानमंतरी पढ़े लिखे हैं अगर पढ़े लिखे पृधानमंतरी होते तो GST ठीक से देश के अंदर लगوع होता कोई भी व्यक्ति जाके प्रधानमंत्री जी को बेकूब बना सकता है गर प्रधानमंत्री जी पढ़े लिखे नहीं होंगे हाई कोट के ओर्डर ने प्रधानमंत्री जी की शिक्षा को लेके जो संशय था वो और बढ़ा दिया है कोई भी जानकार आदमी पढ़ा लिखा आदमी इस किसम की बात नहीं करेगा एक उनका बयान आया कि अगर किसी दिन बारिश हो रही है और बादल हैं तो बादलों के पीछे हवाईजा जो है उसको राडार नहीं पकड़ पाएगा ये तो जिसने भी सुना उसे ही लगा कि ये क्या बात कर रहे हैं आर्मी के लोगों ने फौज के लोगों ने एर फोर्स के लोगों ने बच्चों ने पढ़ने वाले बच्चों ने युवाओं ने जब ये बात सुनी तो उन्हें बड़ा अटपटा सा लगा उस से ऐसे लगता है कि उनका विज्ञान के बारे में, साइंस के बारे में कितनी कम जानकारी है पूरी दुनिया उस टाइम प्रधानमंतरी जी को देख रही थी पूरी दुनिया के सामने देशवासी एक तरह से बड़े embarrassing feel कर रहे थे एक और मैं देख रहा था प्रधानवंत्री मोदी जी बच्चों को address कर रहे है बच्चों को वो बता रहे थे कि कैसे climate change जो है वो ऐसा कुछ नहीं है कोई climate change नहीं है अब climate change global climate change global warming जो है ये बहुत बड़ा सक्ते है ये पूरी दुनिया मानती है पूरी दुनिया के अंदर इस पे खूब काम चल रहा है अगर हमारे देश के प्रधानवंत्री ऐसी बात करेंगे कि climate change कुछ नहीं है ग्लोबल वार्मिंग कुछ नहीं है तो फिर तो उसके उपर हम action भी कैसे ले पाएंगे और मैं देख रहा था उसमें जो बच्चे सुन रहे थे वो दभी जबान में हस रहे थे ऐसे में ये संदे होता है और ये प्रश्न उठता है कि क्या हमारे देश के प्रधानमंत्री पढ़े लिखे हैं और कितने पढ़े लिखे हैं प्रधानमंत्री जी के कुछ वीडियो हमने देखे एक भाशन में वो कह रहे हैं कि मैं पढ़ा लिखानी हूँ मैं गाउं के स्कूल गया था उससे जादा मेरी कोई पढ़ाई नहीं हुई है प्रधानमंत्री का पढ़ा लिखा होना क्यों जरूरी है प्रधानमंत्री को एक ही दिनों में सेकडो फैसले लेने होते हैं विज्ञान से संबंदित अर्थवेवस्था से संबंदित अगर प्रधानमंत्री पढ़े लिखे नहीं होंगे तो ये अफसर आके तरह तरह के किसम किसम के लोग आके उनको बहला के कहीं भी दस्खत करवा के ले जाएंगे, कहीं भी कुछ भी पास करवा के ले जाएंगे, जैसे नोटबंदी हुआ, नोटबंदी से देश को बहुत खामियाजा बोगतना पड़ा, नोटबंदी से देश एक तरह से दस साल पीछे चला गया, इतना जादा नोटबंदी से पू लागू किया गया इसने पूरी अर्थवेवस्था का बिड़ा गर्क कर दिया आज। अगर पड़े लिखे प्रधानमंतरी होते तो GST ठीक से देश के अंदर लागू होता। किसानों के तीन काले कानून लागू किये गए। जिस तरह से वो कानून लाए गए बिना लोगों से पूछे बिना बातचीत किये। ये समझ में नहीं आता कि किसने जाके प्रधानमंतरी जी के कान भरे और उन्होंने वो कानून पास कर दिया। अंत पंत में एक साल के बाद तीनों कानून वापस लेने पड़े। तो इस तरह से कोई भी व्यक्ति जाके प्रधानमंतरी जी को बेकूब बना सकता है अगर प्रधानमंतरी जी पढ़े लिखे नहीं होंगे। पिछले कुछ वर्षों के अंदर साथ हजार स्कूल देश के अंदर बंद कर दिये गए। देश की अबादी एक तरफ बढ़ रही है। स्कूल तो बढ़ने चाहिए थे। लेकिन साथ हजार स्कूल बंद कर दिये गए इसका मतलब देश में शिक्षा को तवजु नहीं दी जारी जो तवजु दी जानी चाहिए। एक अंपढ़ देश कैसे तरक्की करेगा। हाई कोट के ओर्डर ने प्रधान मंत्री जी की शिक्षा को लेके जो संशय था वो और बढ़ा दिया है। इस बात का लोगों को जवाब नहीं मिल पाया कि प्रधान मंत्री जी कितने पढ़े लिखे हैं। कुछ डिगरी इधर उदर एक दिन अमिद्शा जी ने भी प्रेस कांफरेंस करके कुछ वर्ष पहले डिगरी दिखाई थी। अगर डिगरी है और वो सही है तो डिगरी दिखाई क्यों दिल दे क्यों नहीं जा रही। गुजरात विश्व विद्याले अदिली विश्व विद्याले डिगरी क्यों नहीं दे रहे। उनकी जानकारी क्यों नहीं दे रहे। तो लोगों के मन में दो ही आंसर हैं, क्यों नहीं दे रहें, एक ही हो सकता है, इसलिए नहीं दे रहें, क्योंकि यह हैं क्यों दूँ, मेरी डिग्री मानने मांगने वाले यह कौन होते हैं, इनकी आउकात क्या हैं, पर जनतंत्र के अंदर इस तरह के प्रश्ण तो ठीक नहीं हैं अगर जनता मांगती है तो देनी चाहिए और दूसरा प्रशन जनता के मन में यह उठा है कि डिगरी इसलिए नहीं दे रहे क्योंकि डिगरी हो सकता है फरजी हो डिगरी हो सकता है नकली हो तो यह जनता के मन में कल के और्डर के बाद बहुत सारे अफवाहों का बाजार गारा में बहुत सारे प्रश्न खड़े हो रहे हैं और ये नहीं समझ में आता कि अगर प्रधानमंत्री जी दिल्ली विश्वविद्याले से पढ़े गुजरात विश्वद्याले से पढ़े तो गुजरात विश्वद् को छुपाने की कोशिश कर रहा है